हेलो गाइस व्हाट्सअप, कैसे आप सभी लोग? दोस्तों जब से ये न्यूज़ निकल कर आई है जहां पर crypto में काम करने वाले हर एक व्यक्ति को Flat 30% Tax पे करना पड़ेगा, साथ ही में हर एक ट्रांजैक्शन के ऊपर उसे 1% TDS देना पड़ेगा। तो हर एक व्यक्ति जो crypto में काम करता है वो इस बारे में कंफ्यूज है किस तरीके से उसे 30% crypto के अंदर Tax पे करना है और किस तरीके से उसे 1% अपना TDS पे करना है। एंड आप लोगों ने जितने भी क्वेश्चंस मुझे कमेंट्स में अभी तक पूछे हैं उन सभी के आंसर मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक का देखिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल के ब्रांड न्यू वीडियो में। आज के इस वाली वीडियो में हम लोग crypto tax को लेकर बात करने वाले हैं। चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस वीडियो को अपनी तरफ से लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज वाली हमारी इस वीडियो को स्टार्ट कर। दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि Flat 30% Tax से क्या मतलब है। दोस्तों Flat 30% Tax से मतलब ये है कि आप लोग एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर जितना भी crypto से प्रॉफिट करते हैं जनरेट, उस प्रॉफिट पर आपको 30% का Tax देना पड़ेगा। अब Flat 30% का मतलब ये है कि हर एक व्यक्ति को अब जो भी crypto में रहकर यहां से प्रॉफिट बना रहा है उससे उसकी प्रॉफिट के ऊपर 30% का Tax पे करना ही पड़ेगा। यहां पर किसी भी तरीके का स्लैब नहीं रखा गया है। स्लैब से मतलब ये है कि अगर आप दूसरे फील्ड के अंदर देखें जहां पर अगर आपकी Income 2.5 लाख रुपए से कम है सालाना की, तो आपको वहां पर किसी भी तरीके की Tax को पे करने की जरूरत नहीं है। लेकिन crypto के अंदर यहां पर Flat 30% का Tax लगा दिया गया है, यानी हर एक व्यक्ति को अब चाहे वो 1000 रुपए का प्रॉफिट करता है सालाना, 50,000 रुपए, 1 लाख रुपए, 10 लाख रुपए, कितना भी प्रॉफिट करेगा फाइनेंशियल ईयर के अंदर, उससे Flat 30% Tax पे करना पड़ेगा। दोस्तों फाइनेंशियल ईयर काउंट कैसे होता है? तो दोस्तों 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 का जो ये टाइम पीरियड है इसे फाइनेंशियल ईयर बोला जाता है। इस टाइम पीरियड के अंदर आप लोग crypto से आप जो भी प्रॉफिट करेंगे उस पर आपको Flat 30% का Tax पे करना पड़ेगा। और 1 अप्रैल 2022 से ये जो कंडीशन है 30% Tax की, ये एप्लीकेबल सब यूजर्स के लिए हो जाने वाली है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको फाइनेंशियल ईयर के अंदर आप जितना भी प्रॉफिट करेंगे crypto से, उस प्रॉफिट का आपको 30% देना होगा। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों यहां पर मैंने crypto के अंदर 1 लाख रुपए इन्वेस्ट किया। अब दोस्तों एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर यानी 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च 2023 के बीच के अंदर मैंने अपने 1 लाख रुपए को 2 लाख रुपए बना लिया crypto में। अब दोस्तों यहां पर आपको Tax अब किस हिसाब से पे करना पड़ेगा, तो यहां पर जो आपके इन्वेस्टमेंट है उसको तो आप लोग निकाल ही दीजिए। अब बात करें प्रॉफिट की, तो आपने जो 2 लाख रुपए बनाए हैं उसमें से आपका प्रॉफिट 1 लाख रुपए का है। अब उस 1 लाख रुपए प्रॉफिट पर आपको 30% का Tax सरकार को देना पड़ेगा। 1 लाख रुपए का 30% Tax यानी 30,000 रुपए Tax आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा। इसके अपोजिट में अगर आप लोग 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं, वो आपके एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर 1 लाख रुपए 50,000 रुपए बन जाते हैं, यानी आपको यहाँ पर 50,000 रुपए का लॉस हो जाता है, तो आपको यहाँ पर किसी भी तरीके की Tax को पे करने की जरूरत नहीं है।
दोस्तों tax पे करने के लिए आप लोगों को सीए की हेल्प लेनी पड़ेगी। वो सीए आपकी हर एक ट्रांजैक्शन को देखेगा कि आप लोगों ने ओवरऑल कितना प्रॉफिट कितना लॉस किया है, उस बेसिस पर आपकी आईटीआर फाइल की जाएगी। और दोस्तों आईटीआर फाइल आपको कब करनी रहती है, ये आपको करनी होगी दोस्तों मार्च 2023 के पहले। दोस्तों मैं एक टैक्स पेयर हूँ और मैंने अपनी सीए के साथ इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस किया, देन मैं आप लोगों के साथ सभी इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। बाकी आप लोग जब भी अपनी आईटीआर फाइल करने जाएँ तो अपनी सीए से एक बार ज़रूर से सब चीज़ों के बारे में डिस्कस कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि 1% TDS का क्या मतलब है। दोस्तों TDS को लेकर इंडियन एक्सचेंजेस की तरफ से भी कोई भी क्लैरिटी नहीं आई है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादातर लोगों का बोलना यह है कि आप लोग जब भी Crypto Exchanges के अंदर मनी को डिपॉजिट करेंगे, मैं बात कर रहा हूँ इंडियन एक्सचेंजेस की, like Wazirx, coin switch, coin DCX, Unocoin, ये जितने भी इंडियन एक्सचेंजेस है, जब भी आप लोग इनके अंदर मनी डिपॉजिट करेंगे या फिर मनी को विड्रॉ करेंगे तो यहाँ पर आपसे 1% TDS चार्ज किया जाएगा। और साथ ही में यहाँ पर बोला यह भी जा रहा है कि अगर आप लोग इंडियन एक्सचेंजेस के ऊपर ट्रेड करेंगे, ट्रेड करने पर भी आप लोगों को 1% का TDS देना पड़ेगा। TDS आपको देने की जरूरत नहीं है, एक्सचेंज वाले ऑटोमेटिकली 1% कट कर लेंगे। फॉर एग्जांपल, अगर आप लोग 1 लाख रुपए की crypto को बाय करना चाहते हैं तो वहां पर आप लोगों को 1% का TDS देना होगा। 1% का मतलब यह है कि 1 लाख रुपए पे 1000 रुपए आपसे एक्सचेंज वाले कट कर लेंगे TDS के नेम के ऊपर। TDS का मतलब क्या होता है? TDS का दोस्तों मतलब होता है tax deducted at this source या फिर tax deducted at this particular source, यानी जिस सोर्स से हम लोग यहां पर किसी भी cryptocurrency से डील कर रहे हैं वहां पर आप लोगों से TDS कट कर लिया जाने वाला है। साथ ही में रूमर्स की तरफ से न्यूज निकल कर आ रही है कि 1% TDS को कम करके 0.1% TDS लगाया जा सकता है। और दोस्तों TDS कब से एप्लीकेबल होगा उस बारे में चलिए बात करते हैं। ज्यादातर लोग ये बोल रहे हैं कि 1 अप्रैल से ही आपका 1% का TDS लगना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन ये न्यूज गलत है। TDS दोस्तों 1 जुलाई 2022 से एप्लीकेबल हो जाने वाला है। मुझे ऐसा लगता है कि तब तक जुलाई तक यहां पर TDS 0.1% भी हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर हम लोग Airdrop से अर्निंग कर रहे हैं तो क्या हमें Flat 30% Tax पे करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आप लोगों को कि अब crypto फील्ड के अंदर कोई भी यूजर भले कितना भी पैसा यहां पर कमा रहा हो, उसे अब 30% Tax पे करना ही करना पड़ेगा, भले आप लोग Airdrop से अर्निंग कर रहे हो या फिर crypto ट्रेडिंग करके अर्निंग कर रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि गौरव भाई सेट ऑफ का क्या मतलब है। इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। दोस्तों मानकर चलो मैं एक बिजनेस चला रहा हूँ, साथ ही में मैंने स्टॉक मार्केट के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है। फॉर एग्जांपल मैंने स्टॉक मार्केट के अंदर 1 लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिया और मेरे बिजनेस के अंदर मुझे एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर 50,000 रुपये का लॉस हो जाता है और वहीं मुझे स्टॉक मार्केट के अंदर 1 लाख रुपए जो मेरी इन्वेस्टमेंट की हुई थी वो 1.5 लाख रुपए बन जाती है। अब यहाँ पर देखा जाए तो दोस्तों मुझे ना ही प्रॉफिट हुआ है ना ही लॉस हुआ है। तो यहाँ पर मैं अपना जो बिजनेस या फिर आप बोल सकते हैं जो स्टॉक मार्केट का मैंने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया था उसे मैं सेट ऑफ कर सकता हूँ। यानी जब भी मुझे tax भरना होगा तो वहां पर मैं क्लियरली बता सकता हूँ कि मुझे यहाँ पर किसी भी तरीके का प्रॉफिट नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पर मेरा जो लॉस बिजनेस में हुआ था उसे यहाँ पर मैंने स्टॉक मार्केट के प्रॉफिट से सेट ऑफ कर दिया। अब दोस्तों यहीं पर हम लोग समझते हैं cryptocurrency को, जहां पर आप लोग किसी भी अदर बिजनेस से यहां पर सेट ऑफ नहीं कर सकते। कहने का मतलब ये है कि मैंने स्टॉक मार्केट के अंदर भी एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए, cryptocurrency में भी एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए। वन फाइनेंशियल ईयर के अंदर या फिर एक साल के फाइनेंशियल ईयर के अंदर आप लोगों के जो आपने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट किया हुआ था वो आपके एक लाख रुपए बन गए पचास हज़ार रुपए। वहीं पर जो आपने cryptocurrency में एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया हुआ था वो आपके बन गए एक लाख पचास हज़ार रुपए। अब ओवरऑल अगर यहाँ पर देखा जाए तो आपको ना ही लॉस हुआ है ना ही प्रॉफिट हुआ है। और यहाँ पर जैसा कि बताया गया है कि आप लोग अपने cryptocurrency से जो भी प्रॉफिट करते हैं, लॉस करते हैं, उससे आप किसी अदर एसेट्स के साथ सेट ऑफ नहीं कर सकते। अब tax के टाइम पर मैं गवर्नमेंट को ये नहीं बता सकता कि मैंने cryptocurrency में जो प्रॉफिट किया है वो प्रॉफिट मेरे स्टॉक मार्केट के लॉस से यहाँ पर कवर हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग भले cryptocurrency में लॉस करें प्रॉफिट करें, उसे दूसरे एसेट के साथ आप लोग सेट ऑफ नहीं कर पाएंगे। अब मैंने जो cryptocurrency में पचास हज़ार रुपये का प्रॉफिट कमाया, इस पचास हज़ार रुपये के ऊपर मुझे थर्टी परसेंट का tax देना ही पड़ेगा, भले ही मैं दूसरे एसेट के अंदर अपने लॉस में चल रहा हूं। तो अभी आपको पता लग चुका है कि No Set off का मतलब क्या है। एंड मैंने लोगों के कुछ कमेंट्स को देखा जहां पर लोग ये बोल रहे थे कि इंडियन एक्सचेंजेस को यूज़ ना करके इंटरनेशनल एक्सचेंजेस को यूज़ करना बेस्ट रहेगा, जिससे आप लोग tax पे करने से भी बच सकते हैं। दोस्तों आप लोग गलत सोच रहे हैं, अभी इंडियन गवर्नमेंट इंडियन एक्सचेंजेस को टारगेट कर रही है। अब धीरे धीरे दोस्तों जैसे ही tax इंप्लीमेंट होना शुरू होगा, एप्लीकेबल होगा, उसके बाद इंटरनेशनल एक्सचेंजेस को अपनी इंडियन गवर्नमेंट अप्रोच करेगी थर्टी परसेंट tax को लगाने के लिए या फिर अपने इंडियन यूजर्स का डेटा लेने के लिए। तो इस चीज़ों का आप लोगों को ध्यान रखना है। और अगर आप लोग डेफिनेटली ये पता करना चाहते हैं किस तरीके से आप लोग crypto tax देने से बच सकते हैं, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको इसका पार्ट टू चाहिए। पार्ट टू वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को यही बताऊंगा किस तरीके से आप लोग जेन्युइन तरीके से crypto tax देने से बच सकते हो। आपके crypto के ऊपर कोई भी गवर्नमेंट, कोई भी एक्सचेंज नजर नहीं रख पाएगा। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं मिलता हूं आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।